दोस्तों, बिग बॉस के सीजन 14 के लाइव फीड में इस समय बिग बॉस के द्वारा घर के सभी कंटेस्टेंट को कैप्टनसी से जुड़ा हुआ नया टास्क दिया गया है। इस टास्क के दौरान घर के गार्डन एरिया में घर के सभी कंटेस्टेंट के चेहरों के अलग अलग स्टैंड लगाए गए हैं। साथ ही साथ वहां पर दो अलग अलग बॉक्स बनाए गए हैं, जहां पर एक येलो कलर का बॉक्स है और दूसरा बॉक्स जिसमें कि स्टैंड रखे हुए हैं वो रेड कलर का है। लेकिन दोस्तों, इस टास्क के दौरान घर के कंटेस्टेंट को अपने आप को सेक्रीफाइस करना होगा, यानी कि खुद का बलिदान देकर किसी अन्य कंटेस्टेंट को कैप्टनसी का दावेदार बनाना होगा। जहां दोस्तों आपको बता दें कि पहला राउंड पूरा हो चुका है और पहले ही राउंड में Rakhi सावंत ने खुद का बलिदान देकर Abhinav Shukla को इस टास्क के दौरान घर का अगला कैप्टनसी का दावेदार बना दिया है। खैर दोस्तों, ये सुनकर Abhinav Shukla तो काफ़ी ज़्यादा खुश हो चुके हैं, जहां रुबीना भी काफ़ी ज़्यादा खुश है क्योंकि Rakhi ने इतना बड़ा बलिदान देकर और Abhinav को आगे किया है। लेकिन दूसरी ओर अब ये प्लानिंग चल रही है कि रुबीना दिलैक खुद का बलिदान देते हुए निक्की तंबोली को आगे रखेगी, यानी कि कैप्टनसी का दावेदार बनाएगी। तो वहीं दूसरी तरफ अली गोनी और एजाज खान मिलकर राहुल वैद्य को कैप्टनसी का दावेदार बनाने की भरपूर कोशिश करते हुए दिखाई दे रहे हैं। हालांकि दोस्तों, अर्शी खान कहीं ना कहीं सोनाली फोगाट को अपने लिए मनाते हुए दिखाई दे रही है। खैर देखना दिलचस्प होगा कि इस टास्क के दौरान कौन से चार कंटेस्टेंट कैप्टनसी के दावेदार बनते हैं और फिर उनमें से कौन कैप्टन बनेगा। फिलहाल दोस्तों, कैप्टनसी से जुड़ी जानकारी के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और यदि आपको भी Rakhi का यह बलिदान पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें।